Hi everyone, welcome to being a best teacher YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे about a very important topic जो कि है childhood and growing up subject से। टॉपिक है child rearing practices of children separated from parents, practice of children separated in creches and children in orphanages. मतलब जो बच्चे देखो अपने पेरेंट्स से सेपरेट हो गए हैं, ठीक है, उनकी परवरिश किस प्रकार से होती है। जो बच्चे जिनके माँ बाप नहीं हैं, जो अनाथ हैं, उनकी जो है पालन पोषण उनका किस प्रकार से होता है। और साथ में जो बच्चे क्रेचेस में रहते हैं, ठीक है। अब क्रेचेस क्या होते हैं? क्रेचेस एक तरह से डे केयर ही है भाई, जब जिनके पेरेंट्स जॉब वगैरह करते हैं या और किसी काम में बिजी हैं तो वो अपने बच्चों को जो है क्रेचेस में छोड़ देते हैं और वहाँ पे उनकी देखभाल होती है, ठीक है। दो तीन दिन के लिए क्रेच में छोड़ सकते हैं या ऑफिस जाते हैं जैसे नौ से पाँच तो उस टाइम के लिए छोड़ सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से जो है क्रेचेस काम करते हैं। सो, एक एक करके सभी के बारे में पढ़ेंगे, विस्तार से, अच्छे से, डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए, child rearing practices जो हैं वो डिफरेंट कंट्रीज़ में हैं, सोसाइटीज़ में हैं, कल्चर में है, रिलीजन में है, कास्ट में है, फैमिलीज़ में है एंड सो ऑन। मतलब हर जगह होती है, ऐसा नहीं कह सकते सिर्फ इंडिया में होती है, ऐसा नहीं कह सकते सिर्फ एक ही रिलीजन में, एक ही कास्ट में, या एक, एक ही सोसाइटी में होती है। नहीं, ये दुनिया के कोने-कोने में हर प्रकार से है और इसकी अलग-अलग तरह से जो है डायमेंशंस हम बोल सकते हैं, अलग-अलग तरह से करने का तरीका है, सबका अपना तौर तरीका है। सही बात। जैसे पालन पोषण की आप शैली देखोगे भारत में कुछ और है और वहीं पे आप अमेरिका का एक बच्चा उदाहरण के रूप में देख लो, वहाँ पे किसी और प्रकार से होगी। सही बात। तो हम यहाँ पे देखिए सबसे पहले बात करेंगे बच्चे जो क्रेचेस में रहते हैं। क्रेचेस मतलब डे केयर सेंटर्स, राइट। देखिए मेरी एक फ्रेंड है, ठीक है, उसका बच्चा है और वो जॉब करती है, ठीक है, वो सिर्फ संडे को घर पे रहती है, बाकी दिन वो जॉब करती है। तो अपने बच्चे को जो है वो सुबह आठ साढ़े आठ बजे छोड़ देती है क्रेच में। नौ बजे आ, उसको अपने ऑफिस पहुंचना होता है, वो वहाँ पहुँच जाती है। बच्चा पूरा दिन डे केयर में यानी कि क्रेच में रहता है। पाँच बजे उसकी छुट्टी होती है ऑफिस की, वो साढ़े पाँच छः बजे अपने बच्चे को पिक करती है और फिर घर ले जाती है। कभी-कभी जब उसको ट्रिप पे जाना होता है, भाई शहर से बाहर जाना है ऑफिस के काम से, तो कई बार दो तीन दिन के लिए बच्चे को वहाँ पे छोड़ देती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो क्रेचेस काम करते हैं, जहाँ पे जब पेरेंट्स किसी और चीज़ में बिज़ी होते हैं तो वहाँ पे वो अपने बच्चों को लुक आफ्टर के लिए, उनकी देखभाल के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है।
ये कॉलिंस की डिक्शनरी के अकॉर्डिंग एक डेफिनेशन है, आप ये अपने आंसर में ऐड कर सकते हैं। अब क्रचेस में क्या होता है, वो एक स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं, मतलब वहाँ पे बच्चों का एक टाइम टेबल, एक रूटीन सेट होता है जो कि बहुत सिस्टमेटिक होता है, जहाँ पे बच्चों का फिक्स टाइम होता है, इस टाइम पे बच्चे खाना खाएँगे, ये प्ले टाइम है। वहाँ पे बंकर्स भी होते हैं जिसके अंदर बंकर्स मीन्स प्रॉपर बेड्स होते हैं जहाँ पे बच्चे जो हैं सोते भी हैं, राइट। और नैप ले सकते हैं बीच, बीच में लाइक एक दो घंटे की, ठीक है, क्योंकि बच्चा नौ से छः बजे तक वहाँ पर है, आप सोच रहे हो, तो इस बीच उनका एक सिस्टमेटिक इस, इस लाइक एक घंटे के लिए बच्चे का टीवी टाइम भी होगा, प्ले टाइम भी होगा एंड बाकी एक्टिविटीज़ भी होंगी। आ, जो मेड्स वगैरह हैं वो भी होती हैं कि बच्चा अगर वहाँ पे लाइक सुसु पॉटी करता है तो उस सबको भी साफ़ करने के लिए, क्योंकि काफ़ी छोटे बच्चे भी जो हैं वो क्रचेस में होते हैं, ठीक है। तो ये प्रॉपरली सब कुछ यहाँ पे जो टीचर्स वगैरह हैं वो प्रोफेशनल होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यही है, professional care givers. So properly जो ई सी सी ई का कोर्स करके आए हैं, अर्ली चाइल्डहुड केयर का कोर्स करके आए हैं, वो यहाँ पे काम करते हैं। तो वो प्रोफेशनल मैनर में बच्चों को ट्रीट करते हैं, बच्चों की चाइल्ड साइकोलॉजी उन्होंने पढ़ी है, so they can deal better with the, uh, children, right. Simulation and learning, यहाँ पे बच्चों को एजुकेशनल लर्निंग भी दी जाती है जिससे बच्चों का ओवरऑल ग्रोथ होती है, कॉग्निटिव, फिजिकल डेवलपमेंट, उनकी क्रिएटिविटी इन्हांस होती है, इमोशनल डेवलपमेंट, और साथ में नेक्स्ट पॉइंट यही है सोशल इंटरेक्शन बच्चों का होता है जिससे उनका सोशल डेवलपमेंट होता है। उनके साथ के काफ़ी सारे बच्चे होते हैं, कुछ उनसे बड़े भी होंगे एज में, कुछ छोटे भी होंगे, राइट। तो यहाँ पे बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है उन अपने पीयर्स के साथ इंटरेक्ट करने की, बाकी टीचर्स के साथ एंड बाकी भी स्टाफ होता है क्रेच का, तो इससे बच्चों का सोशल इंटरेक्शन होता है, कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव होते हैं और सोशल डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट इज पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट। देखिए क्रेच जो है वो रेगुलर बेसिस पे पेरेंट्स के साथ जो है वो इंटरेक्ट करते हैं। इनफैक्ट जो बच्चों का डेली रूटीन होता है वो सीधा पेरेंट्स की मेल पे भी एंड ऑफ द डे आ जाता है। कई में तो कैमराज लगे हैं, तो आप जो पेरेंट्स होते हैं वो रेगुलरली जो है, अ, अपने बच्चे को लाइव भी देख सकते हैं। ऐसी फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल है काफ़ी सारे क्रेचेस में। तो मैनेजमेंट जो है क्रेच का वो रेगुलर बेस पे पेरेंट के साथ उनको फीडबैक देता है कि बच्चे ने आज ये खाया इस टाइम की, आज बच्चे की तबीयत ख़राब थी उसको ये दवाइयाँ दे दी। कॉल फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती हैं तो डायरेक्टली बात भी आप अपने बच्चे से कर सकते हो, या पेरेंट्स जो हैं वो डायरेक्टली बात कर सकते हैं वहाँ के स्टाफ से कि बच्चा टाइम पे सो गया है, नहीं सो गया, अभी क्या कर रहा है। तो ये सब फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं children इन Orphanages, जो बच्चे अनाथ आश्रम में रहते हैं। देखिए, जिन बच्चों के माँ-बाप की मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो ऐसे बच्चे होते हैं जो कि Crèches में रहते हैं, राइट। सो यहाँ पे वेरिड एनवायरनमेंट्स होती है, they may be different kind of orphanages with good facilities and to overcrowded places. कुछ अच्छे Crèches भी होते हैं और कुछ, अ, ऐसे भी होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और वहाँ पे बच्चों को उतनी अच्छी सुविधाएँ नहीं मिल पाती। तो ये अल, अ, कुछ ऐसे सॉरी Orphanages भी होते हैं, ठीक है। सो वो डिपेंड करता है किस पे, ऑर्फनेज टू ऑर्फनेज की वो किस, अ, प्रकार का है, वहाँ पे कितनी भीड़ है, कितनी सुख सुविधाएँ हैं नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे केयर गिवर्स जो होते हैं वो ज़्यादा ट्रेंड नहीं होते हैं, वो बच्चों को फिर भी अच्छे से हैंडल कर लेते हैं, ठीक है। और साथ में बच्चों के रिसोर्सेज कितने हैं उस पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। अगर क्र-, इसके ऑर्फनेज के पास ज़्यादा रिसोर्सेज हैं तो वो ज़्यादा अच्छे से बच्चों को खाना, कपड़ा, मेडिकल केयर या जो भी उनकी बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो दे पाते हैं। एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो सभी, अ, में ही होती हैं लगभग, मैं सम तो नहीं बोलूँगी क्योंकि भारत के अंद-, अंदर जो है वो छः से चौदह वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं उनके लिए फ्री और कंपलसरी एजुकेशन है, राइट टू एजुकेशन है आर्टिकल 45 और 21 ए के अंडर, ठीक है। आगे सोशल स्किल्स भी बच्चों को यहाँ सिखाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए ये ओवरऑल मैं किसी भी ऑर्फनेज की, अनाथ आश्रम की बात करूँ तो वहाँ पे रिसोर्सेस के हिसाब से और भीड़ कितनी है, कितने वो क्राउडेड है, उस पर डिपेंड करता है कि बच्चों का क्या हाल वहाँ पे होगा और कितनी फैसिलिटीज़ उन्हें मिल रही होंगी। एडॉप्शन और फॉस्टर केयर के भी ऑप्शंस होते हैं, ठीक है। और देखिए बहुत ज़रूरी है कि आप जो है जितने भी स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं आप एडॉप्शन की तरफ जाएँ। इंडियन फैमिलीज़ में एडॉप्शन का नाम लेते ही ना एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो जाता है, पर आप खुद को उस जगह पे रख कर देखो कि अगर आप उस बच्चे की जगह पे होते, क्योंकि ज़िंदगी किसी को भी किसी मोड़ पे ले आए, कब ले आए, वक्त का कुछ नहीं पता होता है। तो एडॉप्शन बहुत अच्छा कदम है, आप एडॉप्शन की तरफ बिल्कुल जाएँ। बहुत एक बड़ा स्टेप होता है लाइफ में, बहुत कम लोग कर पाते हैं, सोचते बहुत लोग हैं पर करना सच में इसके लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है इंडियन मेंटालिटी फैमिलीज़ के साथ। तो मेरी वीडियो के माध्यम से मेरी सभी तक ये मैसेज पहुंचाने की उम्मीद रहेगी कि कोशिश इसके लिए ज़रूर करिएगा। आप खुद को उस बच्चे के स्थान पे रख के देखोगे कि वो, अ, अपनी चाह से नहीं हुआ, उसने कभी नहीं चाहा होगा कि मैं एक ऑर्फनेज बन जाऊँ और Orphanages में रहूँ, राइट।
ये उसकी किस्मत थी। अगर आप उसको अपनी जगह पे रखोगे कि खुदा ना खास्ता आपकी वैसी किस्मत होती, आप उस जगह पे होते, तो आपकी चाह क्या होती कि एक अच्छी फैमिली आपको अडॉप्ट कर ले, क्योंकि उसी से उस बच्चे का जीवन जो है वो बदल सकता है। तो अपने आप को उस स्थान पे रख के देखिए, या आप र-, इस ये सोच के चलिए कि आपका खुद का बच्चा कभी इस स्थान पे ना आ जाए, तो आपको एडॉप्शन करने में एक मोटिवेशन ज़रूर मिलेगा। Next is lack of consistency. Orphanages जो है वो डोनेशंस पे चलते हैं। अगर वो क-, मतलब प्रॉपर टाइम टू टाइम अगर नहीं आ रही है, अ, डोनेशंस, तो वहाँ पे रिसोर्सेज की कमी हो सकती है और बच्चों को जो है, अ, रिसोर्सेज प्रोवाइड कराने में प्रॉब्लम आ सकती है। फूड, क्लोथिंग और बेसिक नेसेसिटीज़ और मेडिकल केयर, सभी तरह की सुख सुविधाओं की बात हो रही है। ये लिमिटेड होते हैं वन ऑन वन अटेंशन पे। अगर ओ-, देखो भाई वहाँ पे क्राउड बहुत ज़्यादा है तो बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए भी, और सबकी डेवलपमेंट पे ध्यान देना स्टाफ के लिए भी पॉसिबल नहीं हो पाता है, और रि-, रिसोर्सेज की भी कमी है उसके साथ, और ओवर क्राउडेड भी है, तो हाल बेहाल है बिल्कुल। ऐसा बहुत जगह है, ये हमारे देश की रियलिटी आज भी है। माल न्यूट्रिशन हो सकता है अगर प्रॉपर रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है तो, राइट। तो हम बोल सकते हैं Crèches और Orphanages में, और स्पेशली Orphanages में जो है resources availability, availability of professional staff, institutional policies, care giver to children ratio और कम्युनिटी सपोर्ट एटसेट्रा, इन सब पे जो है क्वालिटी कैसी होगी Crèches और Orphanages की वो डिपेंड करता है। सही बात। मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। कोई भी डाउट हो स्टूडेंट्स तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ लिख कर पूछा करिए, ताकि मैं भी इम्प्रूव कर सकूँ और आप सभी को एक बेस्ट एजुकेशन देने का प्रयास जो मेरा इस चैनल के माध्यम से है वो पूरा हो सके। धन्यवाद। जय हिंद। ध्यान रखिए अपना, ध्यान रखिए सभी अपनों का। धन्यवाद।